दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राशन कार्ड ऑनलाइन के बारे में। ऑनलाइन के बाद आपका क्या करना पड़ेगा जिससे आपका राशन कार्ड बन जाए। दोस्तों यदि आपको ऑनलाइन राशन कार्ड करने में क्या क्या लगता है, क्या प्रोसेस होता है जानना है तो वीडियो को नीचे क्लिक करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। उससे आपको पता लग जाएगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए एक राशन कार्ड ऑनलाइन करने के लिए। अब करने के बाद क्या प्रोसेस होता है ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। लोग ऑनलाइन कराकर रिसीविंग मिल जाता है और उसे छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से उनको दिक्कत आता है और राशन कार्ड जनरेट नहीं होता है यूपी के लिए। यदि आपको यूपी के लिए राशन कार्ड चाहिए तो उसके लिए ऑनलाइन के बाद भी एक प्रोसेस होता है जो जानना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि राशन कार्ड जब भी आपका अप्लाई किया जाता है तो हम लोग भी अप्लाई करते हैं, तो अप्लाई में जितना डॉक्यूमेंट्स लगता है अप्लाई कर कर उसे जनरेट कर देते हैं और न्यू राशन कार्ड नंबर भी जनरेट होकर मिल जाता है। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि ऑनलाइन के बाद भी एक बात को आपको ध्यान रखना है कि 24 घंटे बाद फाइनल रिसीविंग निकलता है। कुछ मैं स्क्रीनशॉट दिखाता हूं, उस पर लिखा रहता है कि यह अभी फाइनल लॉक नहीं हुआ है, इसका डिसीजन अभी फाइनल नहीं है, लॉक होने के बाद ही संबंधित अधिकारी को अग्रसित किया जाएगा। यानी ये अभी लॉक नहीं हुआ, लॉक जैसे ही होता है तैसे 30 रुपये का चार्ज करता है यूपी के लिए, तो वो चार्ज करता है और फाइनल रिसीविंग जो निकलता है उस पर जो वो लिखा नहीं आता है कि अभी लॉक अपूर्ण है, तो 24 घंटे बाद जो है उसको अग्रसित किया जाता है, जांच हेतु भेजा जाता है, 24 घंटे बाद उसको लॉक किया जाता है। उसके बाद एक फाइनल रिसीविंग एक और निकलता है और उस रिसीविंग को निकलने के बाद आपको बात को ध्यान देना है कि उसमें जो आय प्रमाण पत्र लगा रहता है और मुखिया जो लेडीज़ होती है उनका फ़ोटो और उनका पासबुक और उनका आधार कार्ड और बाकी जितने भी मेंबर्स रहते हैं जिनका भी उसमें आधार कार्ड जुड़ा रहता है, उन सभी का आधार कार्ड के साथ, आय प्रमाण के साथ और जो रिसीविंग रहता है उसको लेकर आपको संबंधित अधिकारी यानी आपको ब्लॉक पे जाना पड़ेगा। ब्लॉक पे एक फूड सर्विसेज होता है जिसे सप्लाई इंस्पेक्टर के नाम से जाना जाता है। वहाँ पे यदि आप जाएंगे तो वहीं से ये जो है आपका यूनिट बढ़ता है, यानी राशन कार्ड में नाम जुड़ता है, कटता है और नया राशन कार्ड अप्लाई होता है तो होता है। तो सारी प्रोसेस जो है ऑनलाइन द्वारा ही हो जाता है। लेकिन ऑनलाइन होने के बाद आपको वहाँ पे जाना बहुत ही ज़रूरी है, तभी एक जनरेट आपका राशन कार्ड होगा। आपको ध्यान देना है कि 15 दिन के अंदर वहाँ पे आपको पहुँचना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपका वहाँ से पहुँचने के बाद संबंधित अधिकारी तक सत्यापित के लिए जाना जरूरी होता है। सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपका फिजिकल सत्यापित होगा कि ये बंदा मेरे पास आया है, जिसका ऑनलाइन हुआ है, जिसका राशन कार्ड नंबर इतना है, और सारा जो है प्रोसेस देखने के बाद ये पात्र है, इसको राशन कार्ड मिलना चाहिए। सारा डाटा देखने के बाद वहीं से क्लिक किया जाता है और आपका एक न्यू राशन कार्ड जनरेट होता है। तो आपको ध्यान देना कि ऑनलाइन के बाद आपका राशन कार्ड नहीं शो होता है जब तक वहाँ से आपका वेरिफिकेशन नहीं होता है। वेरिफिकेशन के बाद जैसे ही वो जनरेट होता है तब आपका नेट में सूची में आपका नाम शो होने लगेगा। तो आपको ध्यान देना है कि ऑनलाइन के बाद इतना प्रोसेस आपको करना ज़रूरी है। और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा।